अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to another video. आज की वीडियो में हम Saudi Engineering Council के बारे में कुछ बात करेंगे। जो लोग यहाँ से engineering के वीज़े के ऊपर या technician के वीज़े के ऊपर जाते हैं, जिन लोगों ने वहाँ पे जाके Saudi Engineering Council में अपनी membership यानी कि registration करवानी होती है, तो उसके लिए इनका एक ख़ास क्राइटेरिया होता है। अगर कोई शख्स उस क्राइटेरिया पे पूरा आता है तभी उसकी registration हो सकती है, वरना उसकी registration नहीं हो सकती। तो आज हम इसी मामले को थोड़ा डिस्कस करेंगे कि आया वो जो requirements हैं उनके लिए वो क्या requirements हैं और यहाँ से किस तरह अगर एक engineer या technician Pakistan से जा रहा है जॉब के ऊपर तो उसने क्या क्या चीज़ें पहले से अपने साथ लेके जानी होंगी और किन किन चीज़ों की उसको वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी, जैसे कि मैंने बताया कि आज हम Saudi Engineering Council की registration के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं है, लेकिन थोड़ा आपको ओवरऑल ओवरव्यू दे रहा हूँ आपको। डिटेल वीडियो में इंशाअल्लाह आने वाली वीडियोस में उसमें ज़रूर बनाऊँगा। आज की वीडियो में हम सिर्फ थोड़ी बेसिक डिटेल्स के बारे में बात करेंगे। पहले हम बात करते हैं एक technician की बात करते हैं। Technician से मुराद होता है कि कोई भी जिसने तीन साल का या दो साल का डिप्लोमा किया होता है, अगर वो फ़नी का कोई भी मैना होता है जिसको फ़नी खारबा कहते हैं या फ़नी इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं, तो इस तरह के मुख्तलिफ प्रोफेशन होते हैं, लोग उसके वीज़े के ऊपर सऊदी अरब ट्रैवल करते हैं जॉब हासिल करके। तो वहाँ जाके इन्होंने अपनी registration करवानी होती है। Registration के लिए इनके पास पाकिस्तान से इनका डिप्लोमा होना लाजमी होता है। वो डिप्लोमा इनका पाकिस्तान से जो भी जिस भी अथॉरिटी ने उसको इशू किया हुआ है वहाँ से उसकी वेरिफिकेशन होगी, फॉरेन ऑफिस से वेरिफिकेशन होगी, उसके बाद उसकी सऊदी एम्बेसी से वेरिफिकेशन होना लाजमी है। उसी की बेस के ऊपर वहाँ पे जाके ये लोग Saudi Engineering Council में registration apply कर सकते हैं और रजिस्टर्ड मेंबर बन सकते हैं। अगर हम बात करें इसकी engineering की बात करें तो engineer के लिए भी सेम यही प्रोसेस है कि यहाँ से पाकिस्तान से जब वो आ, किसी भी वीज़े के ऊपर जाते हैं, engineer के वीज़े के ऊपर जाएंगे, तो उनकी engineering की डिग्री जो रिक्वायर्ड होगी वो सऊदी कल्चर और सऊदी एम्बेसी से अटेस्टेड होनी चाहिए। अच्छा, engineer के लिए थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशंस आती हैं। कॉम्प्लिकेशंस इस तरह हैं कि जो उनकी requirements में जो registration की मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है ना engineer की, वो पाँच साल के एक्सपीरियंस की होती है। यहाँ से वीज़ा लगने के लिए कोई उसमें एक्सपीरियंस की लिमिट नहीं है। अगर उसने engineering दो माह पहले कंप्लीट की है और उसकी जो वेरिफिकेशन का प्रोसेस सऊदी कल्चर और सऊदी एम्बेसी में होता है वो भी कंप्लीट हो जाएगा, उसमें भी कोई एक्सपीरियंस की लिमिट नहीं रिक्वायर्ड। और उसने जब वीज़ा प्रोसेस अपना करवाना है तब वीज़ा प्रोसेस के लिए भी उसको कोई भी एक्सपीरियंस की लिमिट नहीं है। लेकिन जब उसने ट्रैवल करने के बाद Saudi Engineering Council में अपनी membership करवानी है यानी कि registration करवानी है, तो उस सूरत में उसका पाँच साल का एक्सपीरियंस होना लाजमी है।
बहुत से एम्प्लॉयर्स को इस बात का नहीं मालूम होता, एम्प्लॉयर्स को और जिनकी हायरिंग हो रही होती है कैंडिडेट्स की, उनको इस चीज़ का मालूम नहीं होता कि आया वहाँ पे जाके हमारी registration हो जाएगी कि नहीं होगी। तो भाई आपकी registration नहीं होगी। अगर आप एक engineer के वीज़े के ऊपर जा रहे हैं और अगर आपके पाँच, आपका पाँच साल पुरानी डिग्री नहीं है, एक्सपीरियंस से मुराद है कि पाँच साल पुरानी डिग्री आपकी होनी चाहिए। पाँच साल से, पाँच साल के अंदर ना आपकी डिग्री आ रही हो, पाँच साल से पुरानी आपकी डिग्री होनी चाहिए। तो अगर तो वो पाँच साल से पुरानी आपके पास डिग्री है और वो Saudi culture plus Saudi embassy दोनों जगह से अटेस्टेड है, तो फिर आपकी वो आपकी Saudi Engineering Council में membership हो सकती है। उसके अलावा Saudi Engineering Council में membership नहीं होगी। जब आपकी membership नहीं होगी तो आप उसके engineer के वीज़े के ऊपर वहाँ पे इकामा नहीं बनवा सकेंगे और आपके लिए प्रॉब्लम होगा। उस सूरत में अक्सर मेरे गुज़िश्ता माह में भी और इस माह में भी कुछ केसेस सामने आए हैं कि उन्होंने लोगों ने अपना वीज़ा प्रोसेस करवा लिया, Attestation भी करवा ली, लेकिन जब वहाँ पे गए हैं सऊदी अरब में तो वहाँ पे Engineering Council भी उनकी जो पाँच साल की लिमिट थी टाइम की वो पूरी नहीं थी, तो जिसकी वजह से उनको दोबारा से पाकिस्तान आके लेबर वीज़े के ऊपर जाना पड़ा है। तो कोशिश किए रहे कि अगर आप तक ये वीडियो पहुंच रही है तो इस स्टेप को फॉलो ना कीजिएगा कि आप पाँच साल मुकम्मल किए बगैर ही आप engineering के वीज़े के ऊपर जाएंगे। उस सूरत में आपको बहुत सा नुकसान हो सकता है, आपको मेडिकल का नुकसान होगा, टिकट का नुकसान होगा, वीज़ा प्रोसेसिंग का नुकसान होगा, वीज़े का नुकसान होगा, ट्रैवलिंग का नुकसान होगा। अगर तो आपके पाँच साल डिग्री पुरानी है और वो Saudi chamber of culture office और चैम्बर ऑफ उसमें सऊदी एम्बेसी दोनों जगह से अटेस्टेड है, तो आप उस वीज़े के engineering के वीज़े के ऊपर ट्रैवल करें। अगर ये चीज़ें पूरी नहीं हैं तो आप उसके ऊपर ट्रैवल ना करें, क्योंकि आके वहाँ पे जाने के बाद आपको ये प्रॉब्लम आनी ही आनी है और आपको दोबारा से पाकिस्तान आना पड़ेगा। अगर आपको इस चीज़ का पहले से नॉलेज है तो सलूशन उसका ये है कि आप अपना जो एम्प्लॉयर है उसके साथ अपना एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट आप engineer का ही करें। सैलरी जो भी आपकी लोगों की तय पाती है आप उसी के मुताबिक करें, लेकिन आप रजिस्टर वहाँ पे engineer नहीं होंगे। आप यहाँ पे आपको एक लेबर कैटेगरी के वीज़े के ऊपर आपका एम्प्लॉयर आपको बुला लेगा, आपसे जो भी काम उसको रिक्वायर्ड है वो आपसे काम फैसिलिटी सब लेगा, जो भी आपकी आपस में टर्म एंड कंडीशन सैलरीज के हवाले से या अदर कंडीशंस तय होती हैं उसके मुताबिक आप वहाँ पर काम करेंगे। लेकिन आपका एक तो वीज़ा स्टेटस आपका लेबर रहेगा, उसके ऊपर आप अपनी फैमिली को नहीं बुला सकेंगे, ये चीज़ें नोट कर लीजिएगा। एक तो फैमिली स्टेटस नहीं आपको मिलेगा, फैमिली को नहीं बुला सकेंगे, engineering का स्टेटस नहीं आपके पास मौजूद होगा, काउंसिल की membership आपके पास मौजूद नहीं होगी, जिसकी वजह से वहाँ पे आप लीगली तौर पे engineer नहीं कहला सकते। इंटरनली तौर पे आप जैसे मर्ज़ी वहाँ पे काम करें आपको कोई इशू नहीं आएगा, लेकिन जहाँ पे पब्लिकली की बात आ जाएगी तब आपको सामने ये इशू आएंगे। तो जो भी engineer भाई हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि सऊदी अरब ट्रैवल करने से पहले अपने डिग्री लाजमी चेक कर लें कि आया वो पाँच साल पुरानी है। अगर तो वो engineer के वीज़े के ऊपर जा रहे हैं, अगर तो पाँच साल पुरानी है तो आपकी वहाँ पे जाने के बाद Saudi Engineering Council में membership हो जाएगी। अगर वो इतनी पुरानी नहीं है तो Engineering Council में आपकी membership नहीं होगी और आपको मजबूरन वापस आना पड़ेगा। तो जब भी आप सऊदी अरब ट्रैवल करें, अपनी डिग्री को या अपने डिप्लोमे को यहाँ से पाकिस्तान से रहते हुए उसकी वेरिफिकेशन का प्रोसेस कंप्लीट करके लाजमी जाएँ ताकि आपको वहाँ पे जाके प्रॉब्लम ना आए। डिग्री Attestation या डिप्लोमे की Attestation के हवाले से मैंने ऑलरेडी बहुत सी वीडियोस बनाई हुई हैं, आप वो वीडियोस को चेक कर सकती हैं। स्क्रीन के ऊपर मेरे पास, आपके पास मेरा नंबर भी आ रहा है, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं डिग्री Attestation के हवाले से या डिप्लोमे के Attestation के हवाले से। तो इंशाल्लाह मज़ीद आने वाली वीडियो में हाजिर होते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।